जय हिंद साथियों, वंदे मातरम। आप सभी को बता दूं कि साथियों ANM वाले कैंडिडेट का थर्ड राउंड भी समाप्त हो चुका है और काफ़ी सारे बच्चे अभी भी जो है मुझे कमेंट्स करते हैं और कुछ इंक्वायरी जो है लेते हैं। तो मैंने सोचा कि आप लोग को चलिए एक वीडियो ही प्रोवाइड कर दे। तो साथियों गुड न्यूज़ तो ये है कि अभी जो है ANM वाले जितने भी कैंडिडेट है और जितने भी विद्यार्थी है जिनका सिलेक्शन हो चुका है ऑलमोस्ट उनको अभी भी साथियों ये बात है फोर मंथ अभी ऑलमोस्ट जो है कंप्लीट होते आ रहे हैं, ठीक है। फिर भी अभी तक ना ही फर्स्ट राउंड, ना ही सेकंड राउंड, ना ही थर्ड राउंड वालों को बुलाया गया है। तो आ, अभी तो मेरे पास ऐसी कोई भी अपडेट नहीं आई है कि कितने रिमेनिंग सीटें बची हुई है, परंतु मैं आपसे सभी से कहना चाहूँगा कि ऑलमोस्ट ना के बराबर ही सीटें अभी बची भी होगी, फिर भी ना के बराबर मान के चलिए पाँच दस सीटें ही बची होगी, ठीक है। अब इसके लिए फोर्थ राउंड करवा भी सकते हैं या ना भी करवा सकते हैं। क्यों साथियों करवाने के चांसेस क्यों होते हैं? क्योंकि गवर्नमेंट को इसका पैसा मिलता है। क्या होता है, गवर्नमेंट का हर जो चॉइस फिलिंग आपने किया है, हर जो रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग पर्टिकुलर आपने थ्री थ्री हंड्रेड रुपीज़ पर फर्स्ट सेकंड थी, मतलब हज़ार रुपये अभी तक दे चुका है इनको आप लोग ने। फिर अगर चौथे राउंड आते फिर आप लोग के कम मार्क्स रहने के बावजूद भी आप लोग जो है ये सोचते हैं, इंसान की होप नहीं मरती है, ठीक है। आपको यही आशा रहेगी कि सर मेरा हो जाएगा, मेरे फिफ्टी मार्क्स है, मेरे सिक्सटी मार्क्स है, मेरा हो जाएगा, ठीक है, पर परंतु नहीं हो पाता है। तो साथियों मैं पुनः आपसे कहना चाहूँगा कि आप लोग जो है इसके भ्रम में अब तो ना रहिए, ठीक है। ये हमें भ्रमित कर रहे हैं, ठीक है, कि फोर्थ राउंड के लिए अगर इनकेस आती है, अच्छे मार्क्स है, एट्टी अबव ही मार्क्स है, तो हम लोग इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। आने की चांसेस की गारंटी बहुत कम है, फिर भी सीटें रिमेनिंग बचती है तो शासन गौर पैसे के लिए कर भी सकता है, ठीक है। रिमेनिंग सीटें की जानकारी अभी तक नहीं है और जो है जब भी आती है उसके लिए तो आपको Samadhanstudy के द्वारा वीडियो प्रोवाइड हो जाएगा। और बात आती है यहाँ पर, ठीक है, कि ANM वाले को बुलाएगा कब? तो साथियों जनवरी में आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। कब बुलाया जाएगा? जनवरी से आपका सेशन स्टार्ट होने वाला है, तो आपको जनवरी में बुलाया जाएगा। तो आप लोग भी जो है जो जो कैंडिडेट सिलेक्शन हुए हैं, जिनका सिलेक्शन हुआ है, तो ऑलमोस्ट आपको जनवरी में बुलाया जाएगा, ठीक है। जो है कुछ इतनी इन्फॉर्मेशन तो मेरे पास आ ही चुकी है, ठीक है साथियों। और जो है अब आप लोग जो है तैयारी में लग जाइए, क्योंकि पिछली बार ANM आई थी तो दो साल में एक बार आती है, तो इस बार भी आपकी ANM आने वाली है, चाहे वो मार्च में आए चाहे फरवरी में आए, परंतु आएगी, ट्वेल्थ का एग्ज़ाम के बाद ही आएगी, समथिंग मार्च तक तो आएगी ही आएगी, ठीक है। तो साथियों आप लोग तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। ज़्यादा डिफ़िकल्टी लेवल का पेपर जो है नहीं पूछता, परंतु मैं आपको बता दूं कि इस बार PNST हो गया, नीट हो गया, ये एग्ज़ाम थोड़ी डिफ़िकल्ट करवाए हैं, तो हो सकता है ANM में भी थोड़ा डिफ़िकल्टी लेवल प्रोवाइड करें, ठीक है।
तो समाधान स्टडी में बने रहिए, पल पल की अपडेट आपको प्रोवाइड होती है, वीडियो मिल ही जाते हैं। ठीक है साथियों, और कुछ भी क्वारीज हो तो बिल्कुल आप लोग कमेंट्स बॉक्स है वहाँ पर अपने कमेंट्स छोड़ दिया करें, ताकि मैं उसको देखकर आपके कमेंट्स रिप्लाई या फिर वीडियो में प्रोवाइड करूँ। ठीक है साथियों, सारा वीडियो समझ में आ चुका होगा, इंतज़ार नहीं करना है। ठीक है, रिमेनिंग सीटें बचेगी, मुझे पता है कि रिमेनिंग सीटें बची रहेगी ही। ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता जो पूरी सीटें पैक होती है, क्योंकि काफ़ी बच्चे छोड़ जाते हैं, अब काफ़ी बच्चे सिलेक्शन ले लेते हैं तो वो सीट रिमेनिंग बची रहती है, इसीलिए जो है ओके। तो चलिए मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।